तो question number one, question number one से स्टार्ट कर रहे हैं, one two three four five sequence में। दो दिन का टारगेट है तो एक दिन में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं हमारे? फिफ्टी है, तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होना चाहिए।
नहीं नहीं फिफ्टी थ्री फिफ्टी वन।
फिफ्टी क्वेश्चन, फिफ्टी मान लेते हैं, एक आध तो काट ही देंगे। अच्छा, तो एक दिन में, दो दिन में ख़त्म करना है, मतलब एक दिन में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आज करने का टारगेट है। मतलब एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी तो वैसे भी नहीं पढ़ते, एक सौ अस्सी मिनट पढ़ते हैं कि हम लोग? बड़े मुश्किल से एक सौ बीस मिनट डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव नहीं हो सकता। <laughs> चार मिनट में तो पढ़ने में टाइम लग जाता। कोई बात नहीं, हम करें, काम स्टार्ट करें, अच्छे से ख़त्म करें, ज़्यादा अच्छा। <clears throat> हाँ, बिना टाइम, जल्दबाजी नहीं करेंगे, हवा में नहीं पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन करने जाना, क्योंकि इससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आना ही है। जब आना है पाँच दस दस नंबर का सवाल। देखा, X company has made plans for next year. Sir ये तो रेशो चल रहा है ना, हाँ रेशो चैप्टर है, एक बार देख लेते हैं। भाई साहब आपको दिया है टोटल एसेट्स आठ लाख रुपए का, ठीक है। Fifty percent of the asset being finance by borrowed capital at an cost of, मतलब यार बताओ टोटल कितना है, इसमें से चार लाख रुपए का क्या है बोरोइंग, मतलब डेट, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, और चार लाख रुपए का हो गया आपका इक्विटी मान लेते हैं, ये भी ठीक है। The direct cost for the year, direct cost कितना दिया है, चार लाख अस्सी हज़ार, मतलब कोई प्रोडक्ट बना रहे हो तो उसका खर्चा होगा चार लाख अस्सी हज़ार, और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कितना है, अस्सी हज़ार। जो गुड्स बेचा जाता है वो one fifty percent of direct cost पे बेचा जाता है, मतलब सेल्स, सेल्स बोलो कितना, one fifty percent of direct cost, पाँच लाख चार हज़ार। पर कैलकुलेटर अलाउ है एग्जाम में? हाँ, हम्म, तो बोला कैलकुलेटर अलाउ है, सात लाख बीस है, ठीक है, सात लाख बीस है, यहाँ तक भी ठीक है। टैक्स का रेट कितना है, फिफ्टी परसेंट। नेट प्रॉफिट निकालना, नेट प्रॉफिट मार्जिन निकालना, तो फॉर्मूला मालूम है नेट प्रॉफिट मार्जिन का क्या है, net profit ratio, net profit divided by sales into hundred. Return on asset निकालना है, रिटर्न ऑन एसेट या रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट या रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। क्या था? EBIT divided by capital employed या टोटल एसेट इंटू हंड्रेड। अब ईबीआईटी भी प्री टैक्स भी हो सकता है, पोस्ट टैक्स, वो मैं करवा दूंगा इसको। Asset turnover ratio, turnover divided by total asset, return on owners equity, owner earning, हाँ yes, earning divided by equity into hundred. पर उस सबसे पहले अपने को वो बनाना पड़ेगा ना इनकम स्टेटमेंट। स्टार्ट कहाँ से करेंगे? सेल्स माइनस क्या करोगे? डायरेक्ट कॉस्ट माइनस क्या करोगे? ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, जो आएगा उसका नाम बोलो। ईबीआईटी, ईबीआईटी में से क्या माइनस करोगे? इंटरेस्ट, तो ईबीटी, टैक्स, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स, बस वहीं तक जाना है और फिर तो निकल। हेलो, ठीक है सर, आप भी करो ना, आप भी बोर हो जाओगे, मैं भी करता हूँ। तो पहले बनाते स्टेटमेंट और इनकम स्टेटमेंट में सबसे पहले क्या आएगा? एक सेल्स कितना आ रहा है? सात लाख। सोचे हुआ क्या? <laughs> चार लाख अस्सी। ऐसा कर लो ना, इंटू वन फिफ्टी परसेंट कि प्लस वन फिफ्टी परसेंट। मतलब आप कह रहे हो चार लाख अस्सी हज़ार प्लस एक सौ पचास परसेंट, तो एक ही आंसर आएगा। यहाँ कितना लिखो? सात लाख, जैसे पाँच लाख कुछ आया था, वो कैसे आया था? माइनस डायरेक्ट कॉस्ट। सर ये इलस्ट्रेशन नंबर थ्री है आपके मॉड्यूल का, देख लेना ताकि हम मॉड्यूल का एक एक चीज। डायरेक्ट कॉस्ट, डायरेक्ट कॉस्ट कितना है? चार लाख अस्सी हज़ार। और कुछ है कि माइनस ऑपरेटिंग एक्सपेंस।
ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कितना है? अस्सी हज़ार। जो नाम आया उसका नाम क्या था? E B I T. E B I T बोलो। एक लाख साठ हज़ार। माइनस क्या करोगे? ट्रस्ट, ट्रस्ट में कितने का? चार लाख आठ परसेंट बत्तीस हजार। ये जो आया ये क्या ना नाम रहा इसका? पी टी बोलो। One lakh twenty eight thousand minus tax कितना percent? Fifty percent, sixty four thousand. क्या आ गया? क्या नाम बोलते हो आप इसको? After tax. चलो रेशियो स्टार्ट करें। नेट प्रॉफिट मार्जिन देखोगे, नेट प्लीज हो सकता है कि डिस्क्रिप्ट आ जाए तो थोड़ा फॉर्मूला वॉर्मूला लिख लेंगे हम। Net profit divided by sales in eight point eight nine हो गया। अच्छा ले, बाकी लोग समझदार हैं, वो लोग आगे बढ़ रहे होंगे। Return on asset, return on asset का फॉर्मूला सुनना। Return on asset pre tax भी हो सकता, पोस्ट टैक्स, ब्रैकेट में लिखो प्री टैक्स। फॉर्मूला है ईबीआईटी या रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं, EBIT divided by total asset into hundred. EBIT कितना है भाई? एक लाख साठ हजार, टोटल एसेट आठ लाख इंटू हंड्रेड, बीस परसेंट। और अब लिखो post tax, EBIT one minus tax divided by, इसको बोलते हैं NOPAT, net operating profit after tax. वो फाइनल वाइनल में है तो अभी क्या मतलब ज़बरदस्ती हम दिमाग चलाएँ।
दस परसेंट। एग्जाम में आया रिटर्न ऑन एसेट तो क्या लिखो करोगे? प्री टैक्स की पोस्ट दोनों करके आ जाना। एसेट टर्नओवर में से तो आप एक्सपर्ट हो। परसेंट ये इंटू हंड्रेड नहीं, zero point nine correct answer. Asset turnover ratio का फॉर्मूला बोलो, turnover divided by total asset. ठीक है, देख लिया। चलो आखिरी बोलो, रिटर्न ऑन ऑनर्स इक्विटी मतलब सिक्सटीन परसेंट। जब भी रिटर्न शब्द आएगा ना, रिटर्न, तो भाई आपको इंटू हंड्रेड करना ही पड़ेगा। तो, तो, तो return on owners equity sixty four thousand. Asset turnover ratio, turnover कितना ऊपर? सात लाख बीस हजार। तो टर्नओवर को प्यार से सेल्स बोलते। पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन। ये देखो मेरी बात समझो भाई, मतलब जहाँ दिल किया इंटू हंड्रेड कर दिया, ऐसा नहीं चलेगा। जहाँ रिटर्न निकालना होता है ना, रिटर्न वहाँ इंटू हंड्रेड होगा, बाकी टाइम से भी निकलता है। Return, return on owners equity मतलब चौंसठ हजार कितने पे कमाना है? चार लाख, चार लाख पे कमा रहे हैं ना यार, तो सोलह परसेंट। और एक लिखो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, शब्द लिखा है मैंने operating profit margin, EBIT divided by sales. सवाल है प्री टैक्स की पोस्ट टैक्स, दोनों निकल लेना। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन मतलब ईबीआईटी ऊपर आएगा, नीचे सेल्स आ जाएगा। हेलो, ठीक है, नहीं ये तो मेरे था ही नहीं बुक, तो आंसर आप लोगों का आपस में मैच हो गया होगा ना। कितना? अस्सी हजार।
एक ऐसा क्वेश्चन करें कि थोड़ा आपको भी मजा आए, थोड़ा एक ही जैसे ये स्टडी मैट के क्वेश्चन है तब तो उसमें मजा नहीं आएगा, ये तो कॉन्सेप्ट समझ। ओके, तो वाला क्वेश्चन बैलेंस शीट बनाया है कि बहुत टाइम हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन, मैं ऐसा फ्लो बनाते हुए चलूँगा, क्या है, नहीं तो बोरिंग हो जाएगी क्लास। ये वाला आपको दूँगा, आप बनाओगे, दिमाग चलाओगे। इस भाई साहब ने बैलेंस शीट उल्टी दे दिया तो आपको उल्टी ही बनाना है, ज़्यादा दिमाग मत चलाना, इसको सीधा कर देंगे, जैसा दिया है वैसा करेंगे, ठीक है। टाइम्स एक्स, चलो काट दिया, ठीक, बाकी कुछ नहीं। सर ये क्या हमारे स्टडी मैट का क्वेश्चन है, टी वाई के फाइव स्टडी मैट का क्वेश्चन। तो आपके लिए थोड़ा सा पढ़ देता हूँ, कंप्लीट करना है बैलेंस तो long term debt to net worth, ठीक। और नेटवर्थ में क्या आता है, बोले कॉमन स्टॉक और रिटर्न अर्निंग, ये दोनों मिलाकर नेटवर्थ। तो नीचे पहुँच गया सीधे, कॉमन स्टॉक इधर नहीं आता कभी भी, एक मिनट प्लीज, एक लाख एक लाख, तो टोटल मिलाकर नेटवर्थ कितना है, दो लाख का आधा क्या रहेगा, लॉन्ग टर्म डेट। नहीं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं आपको लिखना है ना, अभी मैं पढ़ रहा हूँ क्वेश्चन। एवरेज कलेक्शन पे टोटल एसेट टर्नओवर रेशियो दिया है, टोटल एसेट निकल जाएगा तो क्या उससे टर्नओवर निकल जाएगा? हाँ। फिर एवरेज कलेक्शन पीरियड अठारह दिन, अगर सेल्स निकल जाएगा, टर्नओवर निकल जाएगा, तो फिर अठारह डिवाइडेड बाय तीन सौ साठ, अठारह डिवाइडेड बाय तीन सौ साठ करेंगे, सेल्स निकलेगा, सारा सेल्स क्रेडिट सेल्स मानेंगे, मानेगा क्या लिखा, हाँ लेटेस्ट निकल जाएगा, बिल्कुल सही। अच्छा ये इन्वेंट्री, फिर इन्वेंट्री उसके लिए सी ओ जी एस चाहिए और जीपी दिया है तो सी ओ जी एस निकलेगा, उससे इन्वेंट्री। एसिड टेस्ट रेशियो मतलब क्विक रेशियो, पाँच मिनट बहुत करेक्ट। देखो S T R stock turnover ratio का फॉर्मूला है C O G S divided by average stock. अब ये दिया हुआ नाइन, सी ओ जी एस कितना निकाला आपने, नौ लाख, एवरेज स्टॉक निकलेगा। तो सर यहाँ हम एवरेज स्टॉक थोड़ी लिखते हैं, लेकिन अगर हमारे पास ओपनिंग क्लोजिंग कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है तो वही लिखना पड़ेगा।
लॉन्ग टर्म लोन्स कितना आया? एक लाख। तो ये टोटल कितना हो गया? चार लाख। इधर भी टोटल कितना हो गया? चार लाख। अ, इसमें से सबसे पहले क्या निकाला? अकाउंट रिसीवेबल पचास हज़ार। और स्टॉक टर्नओवर वर्सेस स्टॉक आ गया कितना? एक लाख। ये दोनों चीज़ तो मेरे समझ में आ गया। अब सवाल ये है कि कैश कैसे नहीं बैलेंस से फिर ये
एक ratio.
One is to one, मतलब जितना करंट लायबिलिटी होगा उतना ही लिक्विड एसेट होगा। स्टॉक को छोड़ दीजिए, तो यहाँ कितना आना चाहिए दोनों मिलाकर, कैश और अकाउंट रिसीवेबल मिलाकर एक लाख। तो यहाँ कितना जाएगा? पचास हज़ार। मैंने सिर्फ ऐसे रीड करके बता दी, हाँ, तो वो भी सही है फॉर्मूले से, पर कॉमन सेंस भी लगा सकते हैं। वन इज टू वन मतलब स्टॉक को छोड़कर वन इज टू वन, तो ये एक लाख है तो ये भी एक लाख होगा। ठीक, सर दिखाना तो पड़ेगा, सही किया है सर, ऐसे वहाँ पूछेगा थोड़ी पेपर, आओ आकर बताओ क्या हुआ। अच्छा स्टडी मैटर नंबर टू पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर टू, ये इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स, ये जो आई सी ए आई के मॉडल में इलस्ट्रेशन देता है ना, वो बड़े बड़े क्वेश्चन उठा कर देता है। तो बैलेंस शीट दिया हुआ है और साथ में आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी दिया हुआ है। रेशियो आपको दिया है, वो दिया है इंडस्ट्री। इसका मतलब यार हम कंपैरिजन करते हैं ना, तो हम कंपैरिजन किसके साथ करते हैं यार? सिमिलर कंपनी इंडस्ट्री के साथ। इंडस्ट्री मतलब सीए में दो तीन चार क्लासेस है रायपुर में, उसका मैं अपने साथ तो उनका एवरेज देखूँगा और उनके साथ, हालाँकि फाइनल की क्लास है नहीं तो फिर मैं बात ही ना। अब सवाल ये है, ये है इंडस्ट्री का, आप अपनी कंपनी का निकाल के बताओ, निकालना बहुत बड़ी बात नहीं। सबसे पहले कौन सा रेशियो निकालोगे? Current ratio, current asset divided by current liability. ढूंढो बैलेंस शीट में करंट एसेट कितना है और करंट लायबिलिटी कितना है। ये है क्या? करंट एसेट और करंट लायबिलिटी में क्या जाएगा, ये सब की सब रेशियो निकाल कर बताओ। Current asset divided by current liability, answer आना चाहिए टू पॉइंट सिक्स सेवन। एक बार देख लो फिर। हाँ बेटे वो भी लेना।
टू पॉइंट सिक्स सेवन इंडस्ट्री का कितना था? तो अगर इंडस्ट्री की अपेक्षा देखो तो ठीक है यार, हमारा करंट रेशो उतना बुरा, वैसे टू पॉइंट फाइव होना चाहिए, तो थोड़ा बहुत ऊपर है तो भी चल जाता, थोड़ा सा ऊपर है तो भी। तो ऐसे इसका कितना आ गया? टू पॉइंट सिक्स सेवन। कमेंट करना है तो कमेंट करना तो आपको अच्छे से आता है। अब मैं, अब मैं टाइम पास नहीं करवाऊंगा। अब बताओ, अब क्वेश्चन मुश्किल लग रहा है कि नहीं? कुछ नहीं, देखना है, लिखना है सर, सेल्स टू डेटर्स अब मैंने लिख कर लाया हूँ, तो प्लीज़ नोट कर लेना, घर में जाके कर लेना। ये है टेन, हाँ लिख लो सर, ये मतलब मिसप्रिंट है क्या? ऐसा नहीं है आंसर लिख रहा हूँ, है ना। <laughs> टू पॉइंट सिक्स सेवन लिखो, टेन लिखो, three point three three, one point four three, two point one zero percent. ये कौन सा रेशो था? नेट प्रॉफिट। कमेंट बोलो, तो थ्री पॉइंट फाइव है इंडस्ट्री को और आपका टू पॉइंट वन जीरो परसेंट कमा रहे हो, कैसा परफॉर्मेंस है इंडस्ट्री की अपेक्षा? अच्छा नहीं है, ठीक, ये लिखना। और क्या, seven point one nine, four point eight one, last वाला thirty seven point six six, that's it. ये निकाल लेना, मेरे ख्याल से निकाल लोगे, ढूंढते जाना, निकालते जाना, ढूंढते जाना, निकालते जाना। क्वेश्चन आसान हो गया सर, बड़ा क्वेश्चन हमने स्पीड। <clears throat> अगला आप बना रहे हो क्वेश्चन नंबर थ्री, ये है आपका टी वाई के वन, टी वाई के वन पहला ही क्वेश्चन है आपके मॉड्यूल का। और एक बात, एक बार पढ़ लो <clears throat> अच्छे से पढ़ना बेटा, यहाँ ये क्वेश्चन थोड़ा दिमाग ट्रिकी क्वेश्चन है। द टोटल सेल्स कितना दिया भाई? छः चालीस। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन दिया पंद्रह परसेंट, तो क्या हम सी ओ जी एस आराम से निकाल सकते हैं? यस, जरूरत पड़ने पे सी ओ करंट रेशो दिया है टू पॉइंट फाइव, करंट लायबिलिटी कितना दिया है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, स्टॉक दिया है फोर्टी एट और कैश दिया है सोलह हजार। आपको निकालना है एवरेज स्टॉक। अगर stock turnover ratio five times, stock turnover ratio कैसे निकलता है? पर सी ओ जी एस कैसे निकलेगा? निकल जाएगा। एक बार निकाल के बताओ, मैं भी देखूँ आंसर मैच हो रहा है।
नहीं, सी ओ जी एस नहीं, एवरेज स्टॉक चाहिए। नहीं नहीं, डिटरमाइन द एवरेज स्टॉक। गलत बात। अब बोलो कितना? नहीं, आपको ये देखकर बोल रहे हैं। ठीक। One zero eight eight double zero correct answer. ठीक, कैसे निकाला मैं भी तो देखूं, लिख लेते प्यार से। पॉइंट नंबर ये 360 दिन क्यों लिखा भाई? 360 को करूँगी क्या? उसका यूज है, यूज सोचने वाली बात नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, मैं करवा रहा हूँ। सबसे पहले क्या निकालेंगे? मतलब पहले नंबर पे क्या है? एवरेज स्टॉक। आप जानबूझ के परेशान कर रहे हो। एवरेज स्टॉक, ठीक। तो सबसे पहले सी ओ जी एस छः लाख चालीस हजार टू एटी फाइव परसेंट, तो छः लाख चालीस हज़ार इंटू एटी फाइव परसेंट कितना? फोर फोर कुछ। एक बात मैं बता रहा हूँ, क्योंकि पेपर चेक करने वाला समझदार हो तो ठीक है, और ये वाला ये चलता नहीं है वैसे। ये क्या लॉजिक हुआ? हाँ, माइनस फिफ्टीन परसेंट मतलब पॉइंट वन फाइव हो गया, छः लाख चालीस हज़ार, तो ये तो कुछ कैलकुलेटर के लिए ठीक है। <laughs> तो इंटू एटी फाइव परसेंट कर दो सीधा, ठीक। तो ये आ गया। अब आ, आपका आंसर सही है, मैं 360 को यूज करना चाहता हूँ तो कर सकता हूँ। कोई एसीपी, एसीपी कैसे निकलते हो याद है सर? 360 डिवाइडेड बाय डीटीआर, तो 360 डीटीआर कितना है? पाँच, फाइव, तो बोलो कितना आ गया? Seventy two days. I C A I time pass कर रहा है ये। मेरे स्टाफ को बोला था आंसर भी लिख देना, तो उसको जो समझ में आया वो लिख दी, या <laughs> कुछ मतलब कुछ भी जो दिख रहा है वो उसने आंसर लिख दिया। सेवेंटी टू डेज। अब क्या है, उसको लिखना था एक्चुअली एवरेज स्टॉक।
तो बोलो, तुम तो नहीं लेगा। चलो ठीक है, कितना? फाइव लाख फोर्टी फोर। तो लगा जॉब ही छोड़ दिया। तीन सौ साठ। हाँ मैं भी टाइम पास कर रहा हूँ, तीन सौ साठ का यूज बता रहा हूँ। हालांकि आप भी जानते हैं फाइनल आंसर आएगा five lakh forty four thousand divided by five, अगर हम एक्सपर्ट है तो, अगर नहीं है तो हम ऐसे भी कर सकते हैं। आंसर कितना आ गया? वन जीरो एट एट, ये तो हो गया। बी एवरेज कलेक्शन पीरियड बताना। कलेक्शन पीरियड मतलब यार ये तो डेटर्स पे, ठीक है, और डेटर्स ये क्या चीज़ है भाई? Opening balance of debtors, opening balance दिया है अस्सी हज़ार। तो सर हमको क्लोजिंग डेटर्स चाहिए, ओपनिंग दिया तो पक्का वो एवरेज तो नहीं बोलेगा। क्लोजिंग डेटर्स, क्लोजिंग डेटर्स मतलब सर वो बैलेंस शीट वाला, और बैलेंस शीट वाला मतलब यार कुछ ना कुछ बैलेंस शीट का रेशियो दिया रहेगा, और कौन सा रेशियो दिया है? Current ratio. अगर क्लोजिंग डेटर्स आपको पता कैसे लगा कि मुझे क्लोजिंग की जरूरत पड़ेगी? इसको देखो अच्छे से, क्योंकि ओपनिंग दिया है और मांग क्या रहा है? एवरेज। अगर हम डीटीआर वाले फॉर्मूले से कुछ करने की कोशिश करेंगे तो वो निकलेगा एवरेज। अगर उससे पूछ रहा होता तो फिर भाई ओपनिंग क्यों दिया रहता? बस वो चाहता कि आप क्लोजिंग डेटर्स निकालो, और उसके लिए आपको क्या यूज करना पड़ेगा? Current ratio. अब करंट रेशियो में आपके पास नाइन्टी सिक्स थाउजेंड है, फोर्टी एट है और कैश है। कैसे निकल रहा है? Ninety six thousand into two point five, ninety six thousand into two point five minus forty eight minus सोलह हजार, वन सेवेंटी सिक्स प्लस अस्सी हजार डिवाइडेड बाई टू, वन लाख ट्वेंटी। ये क्या आया भाई? एवरेज डिवाइडेड बाय, यहाँ ऊपर क्या जाएगा? छः चालीस। आंसर कितना जाएगा? फाइव। वो क्या पूछ रहा है आपसे? Average collection period. अब आप डिसाइड कर लेना कि मैं, मैंने घुमा कर किया हूँ, हम सीधा भी कर सकते हैं कि हम बा-, हम इसको तीन सौ साठ डिवाइडेड बाय फाइव करेंगे तो सेवेंटी टू डेज आ जाएगा ऐसा। खैर तीन सौ साठ डिवाइडेड बाय फाइव करो, हाँ सेवेंटी टू डेज आएगा। मुझे निकालना क्या है? एसी। अब आराम से करते हैं, ठीक है, जल्दबाजी हुई, अब आराम से। Average collection, average collection period का कुछ फॉर्मूला याद है? दो फॉर्मूले मेरे पास, तो साठ डिवाइडेड बाय यार, एक तो ये फॉर्मूला जो अभी कर रहे थे हम लोग, दूसरा फॉर्मूला क्या बन गया? ये भगवान, average debtors divided by credit sales per day. देखो पिछले साल वर्किंग कैपिटल पढ़ा था ना, क्रेडिट सेल्स पर डे, ऐसा कुछ पढ़ा था हम लोगों ने। अब जैसे करना वैसे कर लो, पर हमको चाहिए तो एवरेज डेटर्स, चाहे आप इसको करो चाहे इसको करो, कुछ भी करो। तो पहला काम क्या करें हम, एवरेज डेटर्स निकालते हैं। और एवरेज डेटर्स के लिए क्योंकि ओपनिंग दिया है तो हमको जो निकलेगा वो क्या निकलेगा, क्लोजिंग ही निकलेगा, और उसके लिए हम यूज करेंगे करंट रेशियो। चलो तो सबसे पहला काम करें, पहले हम निकाल, पॉइंट नंबर कौन सा है, बी, बी में निकाल है। तो सबसे पहले क्या निकालें, closing debtors, current asset is equal to current asset और कितना करंट लायबिलिटी कितना है, नाइन्टी इंटू टू पॉइंट फाइव, बोलो कितना, दो लाख चालीस हजार। और अब हमको क्या निकालना पड़ेगा, क्लोजिंग डेटर्स दो लाख चालीस माइनस फोर्टी एट थाउजेंड माइनस बोलो कितना है, वन लाख सिक्स थाउजेंड। हाँ, अब क्या आ जाएगा average, one lakh seven six plus हजार divided by two, one lakh eight thousand. ये तो हमको निकालना ही पड़ता। अब सवाल है कि डी टी आर निकाले कि डायरेक्ट करें, डायरेक्ट करें। A C P is two one lakh twenty eight thousand, ये आ गया हमारा एवरेज डेटर्स। क्रेडिट सेल्स कितना है, छः लाख चालीस हज़ार, थ्री सिक्सटी।
तो सेवन सर तो आपका स्टाफ कौन सा गलत था? सही था भाई, सेवेंटी टू डेज ये वाला लिखा था, ठीक है। ठीक है सर, ब्रेक बस स्टार्ट भी नहीं हुई, और बनाओगे? नहीं, छोटा वाला है तभी इतना बड़ा नहीं दूँगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाँ बैलेंस शीट नहीं दिया बोले वो तो आता है आपको। बैलेंस शीट कोई बात नहीं, पर आप तो समझदार हो ना। ठीक है, चलो बैलेंस शीट बना रहे हो आप। अब जुगाड़ लगाओ ना, क्या क्या आएगा, शेयर कैपिटल आएगा, और क्या आएगा, करंट डेट आएगा, और टोटल डेट आएगा, और इक्विटी आएगा, और फिक्स एसेट आएगा, और स्टॉक भी आएगा। चलो बना दूंगे बैलेंस शीट। तो मैंने बोला था कि बुक छोटी बनाना, उसने बैलेंस शीट उड़ा दिया तो मैं कुछ नहीं करता। शेयर कैपिटल कितना, एक लाख तो दिया है, और लॉन्ग टर्म डेट भी है, आप भी जानते हो, और करंट डेट भी है, मतलब करंट लायबिलिटी हो। और क्या दिख रहा है आपको, फिक्स एसेट है, और स्टॉक दिया है, स्टॉक के अलावा भी तो चीज़ें होगी, तो ट्रेड रिसीवेबल निकालोगे कैसे, मेरे पास जुगाड़ है, अदर करंट एसेट, ठीक है, और ये टैली होगी। अब तो कर लो, बहाने बहुत हो गए है ना। <laughs> अच्छा हाँ एक और बनाएंगे हम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री पे आना एक बार।
क्या क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है? कट कर दो। Question number forty three cut पढ़ोगे? अभी बहुत सारा है ना, धीरे धीरे चले। क्या कहीं गड़बड़ है क्या, बता दो एक। तो कैसे है भाई? चालीस हज़ार एट टाइम्स। हाँ तो जरा बताओ ये टोटल एसेट कितना है? एक लाख साठ हजार इंटू टू तीन बीस। अब सी ओ जी एस निकल सकता है क्या? नहीं तो फिर तो इसी को उठाना पड़ेगा। हाँ जी, अगर डेटर्स का कुछ दिया रहता तो फिर वो। हम्म। एक और सिंपल सा क्वेश्चन करा है, क्वेश्चन नंबर फोर, ये आपका है मॉड्यूल का क्वेश्चन। जो फोर्टी थ्री कट कर रहा है वो फोर्टी फोर भी कट कर देना, टी वाई के टू, क्योंकि आपको फोर्टी फोर ऐसा दिख रहा होगा क्वेश्चन। तो एक बार पढ़े क्वेश्चन को, इसके बाद पक्का break. Capital structure of Beta Limited is as follows. Equity share capital है आठ लाख और नाइन परसेंट कैपिटल है तीन लाख, ठीक है भाई। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है दो लाख सत्तर हजार, डेप्रिसिएशन है साठ हजार, इक्विटी डिविडेंड पेड कर रहा है ट्वेंटी परसेंट, इसका ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड पेड हो रहा है ट्वेंटी परसेंट, किसका ये नहीं बताया। अब वो अर्निंग का है कि फेस वैल्यू का है कि मार्केट प्राइस का है, बस डिविडेंड पेड लिखा। Market price of equity share कितना दिया है, चालीस। सबसे पहले बोल रहा है डिविडेंड यील्ड निकालिए, फिर बोल रहा कवर फॉर कवरेज रेशियो सुना है ना, cover for preference and equity dividend, फिर ईपीएस और फिर बोल रहा है प्राइस अर्निंग रेशियो। सुनो ना यार, अर्निंग पर शेयर तो निकालना ही है, और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया है दो लाख सत्तर हजार। एक बार अर्निंग तो निकाल लेते, क्या बोलते हो आप उसको, ईएस। अच्छा वही, चलो काम करें। तो सबसे पहले दिया है नेट प्रॉफिट। प्रॉफिट ये वर्किंग है आपकी, वर्किंग नोट। और नेट प्रॉफिट कितना दिया है भाई, दो लाख सत्तर हजार। अब इसमें से कुछ माइनस होने का बाकी है, माइनस क्या करोगे, प्रेफरेंस डिविडेंड कितना, तीन लाख का नौ परसेंट आ गए सत्ताईस हजार। बोलो कितना आया, दो लाख। क्या गया earnings, earnings available for equity. अब भाई क्या क्या निकालना, अच्छा डिविडेंड कितना दिया वो भी लिख देता हूँ। डिविडेंड कितना देना है, बीस परसेंट। सवाल है किसका, टू लाख फोर्टी थाउजेंड का बीस परसेंट है या आठ लाख का बीस परसेंट है? बीस परसेंट किसका है, मतलब डिविडेंड पे आउट रेशो दिया ऐसा बोल रहे हो। इसका बीस परसेंट, आठ लाख का बीस परसेंट। अगर डिविडेंड पे आउट रेशो दिया है, मैंने लिखवाया हूँ, इसका बीस परसेंट। अगर डिविडेंड रेट दिया है तो आठ लाख का बीस परसेंट। अगर डिविडेंड यील्ड दिया है तो फिर मार्केट प्राइस का बीस परसेंट। पर डिविडेंड यील्ड नहीं दिया क्योंकि डिविडेंड यील्ड तो कैलकुलेट मांगा है। अब बच्चे दो ही, या तो इसका बीस परसेंट या तो इसका बीस। अब जो बोला, हाँ डिविडेंड यील्ड तो निकालना है, तो बीस परसेंट अगर डिविडेंड यील्ड है तो फिर निकालना क्यों है, तो डिविडेंड यील्ड तो नहीं। आठ लाख का आ, दिल बोल रहा है, दिल गलत बोलता नहीं है, वो भी वही बोल रहा है, आठ लाख का बीस, एक लाख। बस अब निकाल लेते हैं। सबसे पहले क्या मांगा है, डिविडेंड।
फॉर्मूला है DPS divided by MPS. Dividend per share बता दो एक बार। एक लाख साठ हजार, मार्केट प्राइस कितना है? चालीस इंटू हंड्रेड कितना आ गया? पाँच परसेंट। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? पाँच परसेंट, करेक्ट आंसर। अब बोल रहा कवर प्रेफरेंस और इक्विटी। प्रेफरेंस डिविडेंड को कवर करना है तो फॉर्मूला क्या बनेगा? इसको कवर करना, इसको मतलब फॉर्मूला नहीं, सीधा बोल सकते हो कि दो लाख सत्तर हजार डिवाइडेड बाय सत्ताईस हजार कितना आ जाएगा? टेन। यार समझ में आ, भाई प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज रेशियो निकाल रहे हैं, दो लाख सत्तर हजार डिवाइडेड बाय सत्ताईस हजार, और equity dividend coverage ratio two forty three divided by one lakh sixty thousand, तो आंसर आएगा वन पॉइंट फाइव टू। इस आप कैलकुलेटर यूज कर रहे हो, वन पॉइंट फाइव टू बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। टू फोर्टी थ्री डिवाइडेड बाय एक लाख। बाकी बच्चे सोचते क्या कैलकुलेशन है सर, मैं तो देख के बता रहा हूँ, है ना। सुनो सुनो, पर मेरा ना एक्स्ट्रा दिमाग चला था। मैं क्या सोच रहा था कि वो एक साथ पूछ रहा है कि preference dividend and equity dividend coverage ratio, मुझे ऐसा लगा कि दोनों का एक साथ पूछ रहा है, तो मुझे ऐसा लगा यार ये दोनों को कवर करने की बात कर रहा है, तो उस हिसाब से मुझे लगा सत्ताईस लाख दो लाख सत्तर हजार डिवाइडेड बाय सत्ताईस हजार प्लस एक लाख साठ हजार। अगर दोनों को कवरेज की बात पूछ रहा हूँ, वो दोनों को नहीं बोला था, क्योंकि सीए फाइनल में ऐसा क्वेश्चन है जिसमें दोनों को एक साथ कवर किया था। हाँ अच्छा, कवर प्रेफरेंस डिविडेंड और इक्विटी फॉर्मूला लिख के कर लोगे। पॉइंट नंबर कौन सा कर रहे हो आप? ए हो गया, cover for preference dividend into hundred मार दिया है वन पॉइंट फाइव टू। तो पहला क्या करेंगे, कवरेज रेशियो प्रेफरेंस डिविडेंड तो पैट डिवाइडेड बाय प्रेफरेंस डिविडेंड क्या हो गया? ये गड़बड़ है क्या? हाँ तो नहीं, ये अलग से मंगा है ना डिविडेंड अलग अलग। दो लाख सत्तर हजार दस। ठीक, आगे इक्विटी डिविडेंड कितना आ रहा है, वो कैसे निकाला? Two lakh forty three thousand divided by एक लाख। सर ये बहाना बिल्कुल मत बताना सर, ये वाला फॉर्मूला याद नहीं है, कोई फॉर्मूला है ही नहीं है, ये लिखवाया नहीं आपने ये वाला फॉर्मूला। शायद ही कोई होगा जो ईपीएस ना निकाल पाए। कितना? Three point zero, three point zero four, three point zero four कैसे निकलेगा? Two lakh forty three thousand divided by अस्सी हज़ार। Price earning ratio EPS divided by MPS. नहीं, ये तो आपको याद रहना चाहिए, मैं तो मजाक में बोल रहा था, जब सच्चाई कुछ और है, पर हमने इतना पढ़ा है प्राइस अर्निंग रेशियो तो आपको याद रहना चाहिए फॉर्मूला। एमपीएस बाय एमपीएस कितना है? एमपीएस दिया होगा फोर्टी, एमपीएस कितना निकला था? Three point zero three, thirteen point one six. Okay, अब जो क्वेश्चन होगा ब्रेक के बाद वो मजा, मतलब बड़ा क्वेश्चन होगा, मतलब यार रेशियो की मदद से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी बनाना है और बैलेंस शीट भी, तब मजा आएगा ऐसे क्वेश्चन कर। ठीक है, ब्रेक। हाँ जी, मान लो आते हैं हम, हमारे मॉड्यूल में क्वेश्चन है तो हमको करना है। हालाँकि आपको 99% क्वेश्चन बैलेंस शीट वाले ही है, पर ये क्वेश्चन करने के बाद जब बैलेंस शीट वाले क्वेश्चन करोगे ना, जैसे क्वेश्चन मैं करवा रहा था ना, इसमें एक लाख एक लाख एक लाख दिया था, वैसे वाले क्वेश्चन है, तो वो ऐसा लगेगा यार वाह, ये फाइनल के लैंग्वेज में वो लोग क्या बोलते हैं मालूम, हलवा है सर।
हाँ जी, क्वेश्चन नंबर कौन सा? फाइव। सर ये क्वेश्चन क्या P Y K three, P Y K three question बड़ा है, टाइम लगेगा क्वेश्चन में और अच्छा क्वेश्चन है। मैं नहीं जानता एग्जाम में आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन इससे मल्टीपल जो क्वेश्चन आ सकता है। पढ़ते हैं। The following accounting information and financial ratio PQR 31 December को। जीपी दे रखा है 15% ऑफ सेल्स, नेट प्रॉफिट दिया 8% ऑफ सेल्स, सेल्स दे देता तो मजा आ जाता। रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड वर्क कॉस्ट क्या होता है फिर बताना भैया किधर से निकले है ना, मैं भी लिख रहा हूँ। डायरेक्ट वेजेस है, स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल है और stock of finish goods. Debt collection period है, डेट का मतलब ये डेटर कलेक्शन पीरियड होना चाहिए। डेट कलेक्शन पीरियड क्या होता है, ये डेटर्स गलत प्रिंट हुआ। फाइनेंशियल रेशियो क्या लिखा है, वन इज टू, मतलब अभी तो सुनो, मार्क्स चलाओ थोड़ा सा। फाइनेंशियल रेशियो दिया है वन इज टू, यहाँ प्रिंट करना भूल गए, fix asset to sales, fix asset to sales, fix asset to sales. मैं भी इस क्वेश्चन को कल बनाने की कोशिश कर रहा था, टैली नहीं हो रहा था, मैं हो क्या चक्कर क्या, फिर देखा आपका ओहो ये तो भूल गया मेरा टाइपिस्ट, तो इस बुक को कोई दूसरा टीचर यूज करे तो हालत ख़राब हो जाएगी। फिक्स एसेट टू सेल्स आ गया, ठीक है, और fix asset to current asset. Sir अब तो सेल्स यू निकालेंगे, मुझसे सेल्स ही नहीं निकल रहा था कल, पूरी कोशिश कर लिया सेल्स निकालने की। अच्छा, fix asset to current asset, current ratio आ गया टू इज टू वन, ठीक है sir. Long term loans to current liability, ठीक है, इन रेशियो का जुगाड़ कर लेंगे। और कैपिटल टू मतलब यार कैपिटल भी है, रिजर्व है sir. Value of fix asset दे दिया है 26 लाख, यही तो चाहिए था। अब तो पता नहीं क्या क्या निकाल सकते हैं, सिर्फ बैलेंस शीट ही मांग रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट याद करो, मतलब ट्रेडिंग अकाउंट भी, ट्रेडिंग अकाउंट में क्या लिखते थे याद करो, ओपनिंग स्टॉक, परचेज, सेल्स इधर है ना, इधर क्लोजिंग स्टॉक, रॉ मटेरियल भी आता है, वेजेस भी आता है। एक खुद शब्द अगर मैं यहाँ रॉ मटेरियल परचेस ना लिखकर रॉ मटेरियल कंज्यूम लिख दूं तो ओपनिंग क्लोजिंग नहीं लिखना पड़ेगा।
तो क्योंकि रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड लिखने वाला हूँ तो मैं ओपनिंग क्लोजिंग बिल्कुल नहीं लिखूँ। तो चलो सबसे पहले क्या निकाले, सेल्स तो निकाल लेते हैं, फिर सोचेंगे। लिखना भी होता है पता है आपको। सेल्स कैसे निकाले हो भाई, फिक्स एसेट टू सेल्स। हम बताओ मुझ पर क्या बीती होगी, कितना टाइम बर्बाद हुआ। फिक्स एसेट टू सेल कितना दिया है? अच्छा वन स्टार। अच्छा रेशो से ही कर लो सर, आप रेशो से ही कर लो, ज़्यादा अच्छा रेशो कॉमन सेंस नहीं लगाना। फिक्स एसेट कितना है? छब्बीस लाख। सेल्स कितना है? एक्स, एक्स इक्वल टू कितना? सर सीधा तो यार फिक्स एसेट वन है तो सेल्स थ्री हो गया तो तीन से मल्टीप्लाई करते। अब क्या बन सीधा बनाए क्या? ट्रेडिंग एंड पीएनएल जो लगेगा निकालते जाएँगे। अच्छा वर्क कॉस्ट, वर्क कॉस्ट भी निकाल, चलो वर्क कॉस्ट क्या, चलो
तो इसको
हाँ बस इतना बता दो तो फिर मैं आगे बढ़ूँ। इसको क्या आएगा आगे आपका raw material consumed twenty percent, direct wages ten percent है ना यार, ये ले लिया, ये भी ले लिया, और इधर क्या ले लिया मैंने, सेल्स, मटेरियल आ गया, और क्या आ गया हमारा, वेजेस आ गया, और एक चीज़ बचा क्या, फैक्ट्री ओवरहेड। तो जो उसके बाद सेल्स में से ये सब माइनस करोगे तो जीपी, और जीपी कितना बचा, पंद्रह परसेंट। तो सर सीधा बोलो ना, सेल्स में से पंद्रह परसेंट माइनस कर दो तो जो आएगा वो वर्क कॉस्ट हो गया, बस बात खत्म। सेल्स कितना है, माइनस कितना करूँगा, आपको पता है मैं सीए बन चुकी डेढ़ लाख इंटू फिफ्टीन परसेंट सिक्सटी सिक्स लाख थर्टी थाउजेंड। आप बना ले पी एन एल अकाउंट, ठीक है। सुनो, अकाउंटिंग वैसे ही मुझको नहीं आता कि शेड्यूल थ्री में है क्या। शेड्यूल थ्री है कि सिक्स है? हमारे ज़माने में सिक्स, हमारे ज़माने में शेड्यूल सिक्स। तो अकाउंटिंग के एक्सपर्ट बच्चे मेरे सामने। आ जाएगा बाई सेल्स, मतलब बाई लिखते हैं ना, बोलो कितना आ जाएगा रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड कितना परसेंट ऑफ, मतलब छियासठ लाख लाख ट्वेंटी, ठीक है। और क्या आ जाएगा वेजेस सिक्स लाख सिक्स। फिर क्या नाम बोला था आपने, फैक्ट्री ओवरहेड। फिर क्या आ जाएगा जीपी, जीपी मालूम है हमको, ग्यारह लाख सत्तर हज़ार। वर्क है फैक्ट्री ओवरहेड बोलोगे कितना, बैलेंसिंग फिगर बोल दो। फोर सिक्स इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बोल दीजिए या फिर, अ, सेलिंग एक्सपेंसेस बोल दीजिए। तो इधर क्या जाएगा to net profit, net profit ratio दिया है शायद eight percent sales net profit.
बाकी बैलेंसिंग फिगर फाइव लाख बताओ, बहुत ज़्यादा मुश्किल था क्या ट्रेडिंग एंड बैलेंस शीट का फॉर्मूला बना बनाए बैलेंस शीट। और ये क्वेश्चन करने पे आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव कट जाएगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा काटने वाले हो? फोर्टी फाइव और फोर्टी सिक्स भी काट दो। एक एक साथ दो दो क्वेश्चन चल रहे हैं हमारे। फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स दोनों। हाँ जी, क्या है कि जो तो मैंने कहीं से कॉपी किया, दूसरा मैंने कहा स्टडी मैट का कोई क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए, वो भी पूरा कॉपी करो, उस चक्कर में डबल डबल हो गई। चलो तो काम करें, कौन सा डालेगा। अब यहाँ तक हो गए। अभी हमको बनाना है बैलेंस बैलेंस शीट कुछ हो सकता है कि बैलेंस शीट लायक कुछ एक चीज़ तो मिल गया, फिक्स है। करंट एसेट एक साथ नहीं, अगर अलग अलग किया जा सकता है तो अलग अलग लिखना पड़ेगा। तो, तो ये तो छब्बीस लाख हो गया। क्या करंट एसेट कैसे निकल रहा है? ये निकल गया थर्टी इज टू इलेवन, मतलब बाईस लाख। अब हाँ ग्यारह लाख बिल्कुल सही इससे निकाला। ये कितना आया भाई हमारा करंट एसेट? ट्वेंटी टू लाख। और करंट एसेट में क्या क्या होता है जनरली? स्टॉक, ये स्टॉक निकाला जा सकता है। हाँ sir, stock of raw material है और स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स है, ये दोनों स्टॉक निकल जाएगा। क्या डेटर्स निकाला जा सकता है? डीटीआर दिया है क्या? कलेक्शन पीरियड दिया है, तो इससे डेटर्स भी निकल सकता है। तो बचा हुआ कैश लिख देंगे। करंट लायबिलिटी आपने बता दिया कितना, ग्यारह लाख, काम हो जाएगा। बाईस लाख, सबसे पहले एक काम करो, बाईस लाख कैसे निकाला वो लिख देना। करंट एसेट कितना आया, फिक्स एसेट कितना था, छब्बीस लाख, जो कि कितना है थर्टीन, जो कि थर्टीन, और हमको निकालना क्या है इलेवन। मुझे तो यूनिटरी मेथड सबसे अच्छी लगती है। कितना गया बाईस लाख, उसमें से सबसे पहले स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल का पीरियड दे रखा है three month into three by twelve. हाँ ये तो वर्किंग कैपिटल में पढ़ा था हमने। रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड कितना है thirteen lakh twenty six thousand into three by twelve, three three one five double zero. Stock of finish goods भी निकाल लेते हैं। वर्क कॉस्ट कितना था सिक्सटी लाख का कितना परसेंट थ्री, ठीक है। के बाद डेटर्स, डेटर्स तो सेल्स, सेल्स पे निकालेंगे। सेल्स कितना है सेवेंटी, कितना पीरियड साठ डिवाइडेड बाय कितना, ऐसा कहाँ लिखा है, वही लेते हैं आई सी आई वो तीन सौ पैंसठ लिया, बाकी आपकी मर्जी। मैं, मेरा काम है बताने का, मैंने बता दिया। आप तीन सौ साठ से भी कर सकते हो, क्योंकि कैसे तो तीन सौ साठ में कौन सा, अच्छा तीन सौ साठ में तेरह लाख आ जाए, तो तेरह लाख अच्छा लग रहा है ना, तो बोले लेते। अब बैलेंस शीट तो मैच होगी होगी, वो तो बैलेंस ही फिगर ही डालना है ना बीच में कहीं ना कहीं, तो कितना आएगा तेरह लाख। मान लो सर नहीं तो काट देंगे तेरह लाख।
एक तो आ जाएगा स्टॉक, क्या चीज, स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल कितना निकाला था यार, थ्री थ्री, और क्या निकाला था, स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स कितना, ठीक, रिटर्स, बाकी कैश में डाल दो और क्या, कैश करंट एसेट का तो टोटल मालूम है ना, वन वन सेवन जीरो सेवन जीरो और एक जीरो करंट एसेट। अच्छा ठीक, ये बैलेंसिंग फिगर है कैश, ये वाला बैलेंसिंग, हाँ तो हो तो गया, ये तो टोटल ही हो गया। फिक्स एसेट मालूम है, करंट एसेट मालूम, फोर्टी एट लाख। चलो मेरा बैलेंस शीट का टैली हो गई है फोर्टी एट लाख। अभी कुछ दिया है कि काम की चीज़, current liability to long term, मतलब वन टू टू आएगा लॉन्ग टर्म डेट। हाँ करंट लाइबिलिटी है। अच्छा करंट लाइबिलिटी तो निकाला था ना सर, करंट लाइबिलिटी निकाला ग्यारह लाख, तो लॉन्ग टर्म डेट भी बोल सकते हैं बाईस लाख। अब बचा इक्विटी और रिजर्व, मतलब जो बैलेंस आएगा वो कितना आया, बैलेंसिंग फिगर तो निकल सकता है ना, वो इन दोनों में बटेगा। और पार्टनरशिप में वन इज टू फोर में बांट दो, बारह लाख आएगा। कहीं नोट कर लेना, ये समझ में नहीं आएगा लास्ट। मैंने वन इज टू फोर में बांटना है, बैलेंस मारा, इसमें से ये निकालना, माइनस करने के बाद जो आया उसको वन इज टू फोर में बांट दिया।
हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यह है टी वाई के फोर के लिए कौन सा क्वेश्चन काटा होगा आपने? फोर्टी सिक्स काटा होगा। अरे ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये दो क्वेश्चन अच्छे हैं, बाकी सब इसके बाद सबसे। तो लिखा Ganpati limited has furnished the following ratio. Sales दिया भाई साठ lakh, return on net worth, net worth का पच्चीस परसेंट, इनकम टैक्स का रेट दिया पचास percent, share capital to reserve जैसे जब भी बांटा था ना वैसे seven is to three, current ratio है टू टू मतलब two is to one, net profit to sales ratio six point two five, inventory turnover ratio C O G S के बेसिस पे लेना कहा है, ठीक, सी ओ जी एस दे दिया अठारह लाख, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर दिया है साठ हज़ार, रिसीवेबल दिया है दो लाख और पेएबल भी दे दिया है दो लाख। सबसे पहले क्या निकालना, ऑपरेटिंग एक्सपेंस। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस का मतलब किसके बाद के एक्सपेंसेस सर, ईबीआईटी से पहले के एक्सपेंसेस, सीओजीएस को छोड़ के जो बचा है ना, याद है ना ऑपरेटिंग एक्सपेंस, ओके। तो, तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस निकालना और फिर बैलेंस शीट बनाना। बैलेंस शीट का फॉर्मेट दिया है क्या बुक में? इसमें बोर्ड में नहीं होगा, फॉर्मेट है उसका। अच्छा बुक में भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? ये ना परेशान कर देता है। तो फॉर्मेट लिख लो, टी वाई के फोर। हाँ चलो बैलेंस शीट का बैलेंस शीट कॉपी में लिख लो, बनाना तो है ही, तो बाद में वर्किंग नोट कर लेना।
बैलेंस शीट का फॉर्मेट दिया हुआ है क्वेश्चन के साथ। फिक्स एसेट इधर दिया है इस बार, हाँ हालाँकि कुछ लिखा नहीं है इसमें। करंट एसेट, स्टॉक और डेटर्स और कैश। फॉर्मेट से हमको पता लग जाता है कि हमको क्या-क्या चीज़ चाहिए। और फिर आ गया यहाँ शेयर कैपिटल, और क्या आया रिजर्व एंड सरप्लस, और क्या आया डिबेंचर्स, और क्या है पेएबल। तो मैं आपके लिए दो चीज़ तो लिख ही देता हूँ। रिसीवेबल कितना दिया है 2 लाख, और पेएबल भी कितना 2 लाख। चलो तो सबसे पहले हम क्या निकालें, ऑपरेटिंग एक्सपेंस। पीएनएल अकाउंट बनाना नहीं बनाना वो बात की बात है, पर सेल्स में से सीओजीएस सुनना ध्यान से, सेल्स में से सीओजीएस माइनस करते हैं तो आता ग्रॉस प्रॉफिट। उसमें से ऑपरे इंटरेस्ट को छोड़ के सारे खर्चे माइनस करोगे तो वो क्या आ जाएगा आपका नेट प्रॉफिट। तो मुझे ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के बीच का निकालना ऑपरेटिंग एक्सपेंस। कैसे निकाला जा सकता है जल्दी से? सब, सबसे पहले सेल्स दिया है क्या, चलो सेल्स निकालते हैं, वरना जो जो चीज़ निकल सकता है निकाल लेते हैं ना। जीपी रेशो दिया है क्या, 60 लाख। चलो काम करें। सबसे पहले क्या दिया है, सेल्स कितना दिया है 60 लाख, ठीक है। इसके बेसिस पे क्या निकल जाएगा, नेट प्रॉफिट कितना, 60 लाख इंटू 6.25% बोलो कितना है, 3,75,000। ये आफ्टर टैक्स है कि बिफोर टैक्स? क्या बात कर रहे हैं, ये जो नेट प्रॉफिट है टैक्स माइनस करने के बाद आया कि पहले आया?
देख, देख लेते हैं, देख। चलो जीपी निकल सकता है क्या? साठ लाख, हाँ मैं समझ, हर चीज लफ्जों में। साठ लाख माइनस अठारह लाख, यूजीएस अठारह लाख है ना। कभी कभी तो मुझे को इस पे भी शक हो गया था, इतना यूजी साठ लाख का सेल्स है और अठारह लाख सीओजीएस ऐसे कैसे हो सकता है? ज़्यादा दिमाग मत चलाना। कितना आ गया? फोर्टी टू लैक्स। ये आ गया जीपी। और कुछ बचा है क्या? अब क्या करना है? कितना? क्वेश्चन नंबर कौन सा है? गलत है टोटल, मुझे तो पता है सर गलत है। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आपका आ रहा है, कितना आ रहा है आपका? अच्छा इसको एक काम करो, मान लो कि ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, टैक्स तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस नहीं होता। तीन लाख पचास पचहत्तर हज़ार डिवाइडेड बाय फिफ्टी परसेंट करो तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है साढ़े सात लाख माइनस फोर्टी टू लैक्स, तैंतीस लाख नब्बे हज़ार आ रहा है। कितना? हाँ इंटरेस्ट, नेट प्रॉफिट तो इंटरेस्ट माइनस के बाद है ना। तो भाई चलो प्यार से अब ऐसा करते, सुनो सुनो, ये जो दिया है नेट प्रॉफिट, ये दिया है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, कितना दिया है? तीन लाख पचहत्तर। इसमें मैं प्लस कर दूँगा टैक्स, मैं बैक कैलकुलेशन पे जा रहा हूँ। तो टैक्स मतलब ये फिफ्टी परसेंट है, तो टैक्स कितना आ गया? थ्री लाख, उतना ही आएगा। तो ये जो आ गया, ये आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, कितना? सात लाख पचास हजार। इसमें प्लस क्या कर देंगे? इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितना? साठ हजार। तो क्या प्रॉफिट नहीं, ये क्या आ गया? ईबीआईटी, वही हमको चाहिए था, आठ लाख। और जीपी कितना है? फोर्टी टू लाख। तो फोर्टी टू लाख में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस किया होगा तभी तो आठ लाख दस हजार, वही तो होता है एक्चुअल में। तो सर फोर्टी टू लाख आया था, तो मैं सीधा क्या लिखूं? ऑपरेटिंग।
टोटल सीओजीएस माइनस करने के बाद आया था फोर्टी टू लाख, उसमें से अगर हम ईबीआईटी माइनस कर दें तो क्या आ जाएगा हमारा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कितना? Thirty three lakh ninety thousand. अच्छा क्वेश्चन, चलो ये तो बना लोगे, चलो कोशिश करें क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ये आता है एग्जाम में। हिसाब कहाँ से है, बैलेंस शीट बनाना मैं इसको फिल करना, पहले डिबेंचर लिख ले क्या, क्योंकि डिबेंचर पर इंटरेस्ट दिया हुआ है तो डिबेंचर तो लिख ही सकते हैं। डिबेंचर का इंटरेस्ट कितना, पंद्रह परसेंट, तो साठ हजार डिवाइडेड बाय पंद्रह परसेंट डिबेंचर का अमाउंट आ जाएगा चार लाख। यहाँ पंद्रह लिखना भूल गया था, मेरा जो स्टाफ है वो तो बैलेंस शीट ही भूल गया था, मैं कहाँ से निकाल लेता डिबेंचर ये बताओ। <laughs> जो ये, ये अभी क्या कर सकते हो ये बताओ, उसके लिए सीओजीएस चाहिए। हाँ तो क्या करेंगे भाई, दिया हुआ है अठारह लाख डिवाइडेड बाय बारह, कितना आ रहा है? आप वर्किंग बनाते जाना है ना, one lakh fifty thousand. Current ratio two दिया है ना, इसका जुगाड़ हो सकता है क्योंकि करंट लायबिलिटी है दो लाख, करंट एसेट आ जाएगा चार लाख, चार लाख में से ये दोनों मालूम है तो बचा हुआ कैश। लिखवा नहीं रहा हूँ वो आप लिखोगे मुझे पूरी। देखो करंट रेशियो दिया है टू, तो मतलब जितना करंट लायबिलिटी है उससे डबल, डबल में ये दो चीज़ मालूम है, बचा हुआ कैश। अभी क्या कर सकते, क्या करें सर, कुछ भूले तो नहीं। रिटर्न ऑन नेटवर्थ है, मतलब इसे इक्विटी निकल जाएगा ना यार, नेटवर्थ निकल जाएगा। नेटवर्थ मतलब ये दोनों है। रिटर्न का मतलब होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जो कि दिया है कितना, तीन लाख पचहत्तर हजार। तो तीन लाख पचहत्तर हजार डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव परसेंट, पंद्रह लाख। तो पंद्रह लाख आ गया मेरा नेटवर्थ। नहीं, नेटवर्थ देखो, नेटवर्थ कितना दिया पच्चीस परसेंट, और रिटर्न का मतलब नेटवर्थ पे मतलब earning after tax, earning after tax हमको कितना दिया तीन लाख पचहत्तर हजार, जो कि है कितना परसेंट, पच्चीस परसेंट। तीन लाख पचहत्तर हजार जो कि है पच्चीस परसेंट, तो ये आ गया पंद्रह लाख। तो पंद्रह लाख आ गया भाई हमारा नेटवर्थ। अब पंद्रह लाख को बांटो, सेवन इस टू थ्री में बांट लो उसको, दस लाख और चार पचास, तो फिक्स एसेट तो निकल गए फिर। ये आ गया हमारा बैलेंस। अब क्वेश्चन आज मैंने ही बनाया है, मालूम है, स्टडी मैट के क्वेश्चन थे ना, पीएनएल अकाउंट वाले। अच्छा साथ साथ बना। अभी कुछ सेवन हो चुका है हमारा, वन से सेवन तो पूरा कंप्लीट किया हमने, है ना, बीच में छोड़ा नहीं। एट करते दिख ही रहा है कितना बड़ा क्वेश्चन हो, बच्चा दिख रहा है। सर इसमें बैलेंस शीट का फॉर्मेट नहीं दिया था, है ना, आईसीएआई ने भी नहीं दिया। अब जुगाड़ लगा के आपको बैलेंस शीट का, चलो एक बार बैलेंस शीट का एक बार देख ही लेते हैं ना। ये सेवेंटी टू सेवेंटी टू बार बार क्यों लिख देता मुझको ये समझ में नहीं आया। अच्छा, जरा बताना। अब मैंने कहा ना उसको आइडिया नहीं है, नॉन कॉमर्स वाला। सुनो एक चीज तो है कि फिक्स एसेट आएगा, रिजर्व एंड सरप्लस भी आएगा, बिल्कुल सही। तो शेयर कैपिटल तो आना ही है, बैंक ओडी है जो कि कितना है, चालीस हज़ार। क्या चीज़, तो बैंक ओडी तो करंट वही है ना, क्विक रेशियो भी दे रखा, मतलब क्या स्टॉक होगा? हाँ, तो एक जुगाड़ लगाते हैं ना, स्टॉक और अदर करंट एसेट और बैंक ओडी करंट लायबिलिटी में सिर्फ बैंक ओडी है कि अदर कुछ हो सकता है, अदर हो सकता है पर अभी तक कंफर्म नहीं है, लिख लेते हैं फॉर्मेलिटी तो पूरी। अदर कर, वो इधर छपना था ना, वो उधर चला गया। चलो कहाँ से हिम्मत दिखा, देखो यार, देखो देखो देखो, two point five is to one, ये कौन सा रेशियो है, करंट, और लिक्विड रेशियो है one point five is to one. बताओ वर्किंग कैपिटल कितना, ये है ना वर्किंग कैपिटल 1.5, और स्टॉक कितना है 1। तो पहले स्टॉक तो निकाल ही लेते हैं, नेट वर्किंग कैपिटल दिया, तो पहला लिखोगे स्टॉक, वर्किंग कैपिटल कितना दिया भाई, दो लाख चालीस हज़ार, तो दो लाख चालीस हज़ार divided by one point five to one, एक लाख साठ हज़ार। क्या करंट एसेट निकाल सकते हो? Total current asset, current asset इसी दो लाख चालीस हज़ार क्या चीज़ है, working capital divided by one point five into क्या कर दोगे टू पॉइंट फाइव, चार में से इकसठ मालूम है, दो चालीस। क्या करंट लाइबिलिटी भी निकल सकता है? दो लाख चालीस हज़ार divided by one point five into one, कौन सा वाला वन, ये वाला वन है ना, इधर वाला। एक बीस, एक बीस में से चालीस मालूम है, अच्छा ठीक, फाइनल आंसर।
सर ये बुक का क्वेश्चन है कि यस, ये बुक का है टी वाई के सिक्स, और इसकी वजह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट कट जाएगा। नहीं, फोर्टी एट होमवर्क ले लो, उसमें ना फिगर को डबल करके दिया है, मज़ा आएगा। एक आध क्वेश्चन थोड़ा फिगर विगर चेंज कर। टी वाई के फोर्टी एट दिख रहा है, डबल करके दिया, दो चालीस को चार अस्सी कर दिया होगा। फोर्टी एट, ठीक है। अभी ये बताओ कि क्या हो सकता है, यहाँ तक हमारा काम हो चुका है, इस क्वेश्चन को ख़त्म करना है हमको। प्रोप्राइटरी फंड कैसे, क्या कुछ equity share capital plus reserve and surplus plus share capital, इसको बोलते हैं हम प्रोप्राइटरी फंड। शेयर कैपिटल तो है नहीं है, ये है क्या? साठ हजार। तो प्रोप्राइटरी फंड तो पता है हमको, fix asset plus working capital. अब बताओ भाई, अब बताओ क्या। अच्छा ये रेशो दिया है ना यार, इससे काम हो जाएगा ना। बोलो क्या है ratio? Fix asset to proprietary fund is equal to point seven five. मैं प्रॉपर रेशो लिख के करता हूँ। तो फिक्स एसेट कितना दिया है, चलो उसको फिक्स एसेट ले लेते हैं। और प्रोप्राइटरी फंड क्या है, fix asset plus working capital तो दिया है, fix asset plus working capital is equal to कितना जाएगा, पॉइंट सेवन फाइव। ये नीचे वाला fix asset plus working capital कैसे आया जरा बताओगे, है ना? ऐसे आता ना यार बैलेंस शीट, ये याद है कि नहीं? ऐसे टोटल मारो चाहे ऐसे मारो, ये तो बात है।
प्रोप्राइटरी फंड का डेट है नहीं, फॉर्मूला बोलो proprietary fund, fix asset plus current asset minus current liabilities. अच्छे से समझ लो, ये काम आएगा ये ratio, fix asset plus current asset minus current liability, मतलब fix asset plus working capital, इन दोनों का टोटल ही तो निकलेगा अल्टीमेटली। वही मैंने किया। अब वर्किंग कैपिटल क्या मुझे मालूम है, दो लाख चालीस हजार, तो फिक्स एसेट निकल जाएगा मेरे ख्याल से आराम से। सात लाख, विश्वास पे लिख रहा हूँ, सात लाख। अब तो निकल जाएगा एक बड़ी। इसमें एक चीज ऐसी है जो हो सकता है जिसमें थोड़ा सा दिमाग घूम सकता था, वो था प्रोप्राइटरी फंड निकालने का दूसरा तरीका। तो कहीं लिख लेना स्टार लगाकर, proprietary fund is equal to, fund is equal fix asset plus working capital minus long term debt. नहीं बोलो ना यार, डेट है नहीं, बस हो गया। अच्छा क्वेश्चन था वैसे। क्वेश्चन नंबर नाइन कर लिया है क्या? क्वेश्चन नंबर टेन कट कर दो, हमारे बुक का क्वेश्चन नहीं, ना तो मॉड्यूल का है ना तो इसका है। क्यों ना आप हिम्मत दिखाओ, मान लो कि मैं हूँ ही नहीं, ठीक, मजा आएगा। ऐसी चीज़ है कि जो आपको सुना सुना नहीं लगता है, सब सुना सुना है। अच्छा एसी भी दिया है क्या? सेल्स कितना है? इंटू फोर्टी डिवाइडेड बाय तीन सौ साठ। तो यार ये आ गया थ्री थ्री तीन लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस, और स्टॉक कितना आया? सात लाख। तो ये आ गया सात लाख, ये आ गया तीन लाख तैंतीस। तो कैश कैसे निकाला भाई फिर?
बैलेंस।
एसिड टेस्ट रेशियो मतलब ये हो गया हमारा क्विक रेशियो स्टॉक को छोड़ के, है ना, स्टॉक को उड़ा दिया मैंने। करंट लायबिलिटी मालूम था आपको कितना? पाँच लाख, तो पाँच लाख इंटू पॉइंट सेवन फाइव कितना आ गया? पाँच लाख इंटू पॉइंट सेवन फाइव, तो ये आ गया तीन पचहत्तर। तीन पचहत्तर में से डेटर्स मालूम है तो four one double six seven, तो फिक्स एसेट आ गया फिर चार लाख पच्चीस। मेरी ज़रूरत पड़ेगी, चलो नहीं ऐसा मत बनाओ, मुझे फ़ोन करोगे बाद में ना। कितना? ट्वेल्व अभी नहीं, अभी हाँ फोर वन होमवर्क देने वाला हूँ क्वेश्चन नंबर थर्टीन। मेरे पास आंसर लिखा है कंप्लीट थर्टीन का, तो मज़ा क्या, एक आध चीज़ का आंसर, एक आध चीज़ का आंसर बता दो सर।
हाँ, कल ही टैली कर।
फिक्स एसेट का बता देता हूँ सेवन लाख नाइन्टी, ताकि एक पता लग जाए कि यार कैसे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो गया। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ऐसा वाला क्वेश्चन किया है पर इसको करना है एग्जाम। आ, इसका आंसर है थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट, इसका है twelve point two four percent और यह है पॉइंट नाइन और इसका आंसर है फिफ्टीन पॉइंट वन सेवन। ठीक, ऐसे टर्नओवर रेशो। हाँ फोर हाँ <laughs> नहीं अभी बाकी है, लगेगा कल का भी टाइम लगेगा, हो सकता परसों का, पर कर रहे हैं तो थोड़ा परफेक्शन के साथ हो, हवा में ना हो। लास्ट चैप्टर चल ठीक। <laughs> हाँ हाँ लेवरेज तो कर ही लेंगे। ठीक है, और होमवर्क चाहिए क्या? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, फिफ्टीन नहीं फिफ्टीन मैं करवाऊंगा क्योंकि इसमें एवरेज स्टॉक निकालना है, एवरेज डेटर्स निकालना, तो आप ओपनिंग क्लोजिंग में कंफ्यूज हो जाओ, इस वजह। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन होमवर्क है और सर इसका एक आध चीज़ का आंसर बता सकते हैं। शेयर कैपिटल बता दूं, चलो फिक्स एसेट इसमें भी बता देता तो सही बताना, सिक्स लाख एटी फाइव थाउज़ेंड। और स्टॉक भी बता देता हूँ, स्टॉक है दो लाख दस हज़ार। अगर आपसे नहीं बनेगा तो मुझसे मांग लेना, मैं व्हाट्सएप में मेरे पास पिक्चर है तो शेयर कर दूँगा बैलेंस। ये भी आपके लिए होमवर्क। ये समझ रहे हो ना, कल शब्द लिखा करंट लाइबिलिटी जो है ना वो दो चीज़ का है, अदर करंट लाइबिलिटी होगा और बैंक क्रेडिट मतलब वो अपना ओवरड्राफ्ट वगैरह। पीएनएल अकाउंट नहीं बना पाओगे। आओ जरा बताना आंसर। नहीं इतना ही है भाई। हाँ आंसर बताओ। सर तो नहीं, ये तो ऐसे ही डाल दिया था कहीं से, पर मैं भी तो देखूँ कि अठारह लाख अभी तो किया था इस टाइप का होमवर्क है, इसको क्या होमवर्क है, कट। हाँ जी इसको क्या बनाओगे, ये वाला तो किया है, ये तो मैंने ये सर इंस्टीट्यूट का है कि नहीं, तो मैंने बाहर से उठा दिया था कि चलो यार ट्रायल मारते हैं। ये सब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में करवाऊँगा मैं। हाँ जी ये सब एमसीक्यूज में करवाऊँगा यार। तो बीस तक का टारगेट था, नाइनटीन भी कटवा दिया है और ट्वेंटी भी कटवा दिया है। ये सब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में कवर हो। ट्वेंटी तो कुछ और ही डल गया, डेटर्स मैनेजमेंट का क्वेश्चन इधर डल गया। ठीक है, शायद नहीं पक्का हो जाएगा। नहीं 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 ट्वेंटी टू पे आना एक बार प्लीज़। ट्वेंटी टू अभी की अभी करके बताओ, कैलकुलेटर में करने वाला क्वेश्चन कैसे निकाला? नहीं मतलब ये क्या जवाब हुआ, मैं पूछ बारह लाख इंटू पॉइंट, अच्छा ऐसा निकाला।
तो फिक्स एसेट कितना आया? पक्का? नहीं, मुझे ये ये इन्होंने जो बताया ना बारह lakh into point seven five divided by point two five, ये समझ में नहीं आया कि किस हिसाब से ले रहे हो। तो काट दोगे बस ये चीज़ें याद रखना कि जैसे निकाल रहे हो, ठीक। प्रोप्राइटरी फंड फिर निकालने लगाओ ना जुगाड़। नेट आर ओ रिटर्न मतलब इक्विटी का पंद्रह परसेंट अर्निंग होगा, क्या बोलते हैं, अर्निंग अवेलेबल फॉर इक्विटी, ठीक। और इक्विटी का मतलब प्रोप्राइटरी फंड, डेट नहीं है ना। प्रोप्राइटरी फंड तो निकाला आपने कितना, अड़तालीस लाख, अड़तालीस लाख का पंद्रह परसेंट करो, सात लाख बीस हजार भाई हमारा क्या हो गया नेट प्रॉफिट। अब नीचे क्या चाहिए, सेल्स साठ लाख इंटू हंड्रेड। कितना अच्छा लगा आंसर दिया इस बार, सही लिखा है बच्चे। <laughs> बारह परसेंट, साठ लाख किधर से आया मुझे बताया। अच्छा, working capital divided by five, into five होगा ना, बारह लाख इंटू फाइव, बस बहुत हो गया, अभी नहीं कर, ठीक है। क्लास ओवर कर रहा हूँ, बाकी क्वेश्चन कल करेंगे।